बीजेपी और कांग्रेस में जुबानी जंग तेज हो गई है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आरोप लगाया कि एक परिवार संसद नहीं चलने दे रहा है। बजट सत्र से पहले बीजेपी और कांग्रेस में ये जंग तेज होती जा रही है। PM MODI ने असम की रैली में संसद के ठप करने के लिए एक परिवार को जिम्मेदार बताया। तो कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने PM MODI पर पलटवार करते हुए कहा कि पीएम का काम देश चलाना है, ना कि बहाने बनाना। मतलब तेईस फरवरी से शुरू हो रहे बजट सत्र से पहले टकराव की स्थिति साफ दिख रही है। मोदी ने रैली को संबोधित करते हुए कहा, एक परिवार अड़ा हुआ है कि हम राज्यसभा नहीं चलने देंगे, हम कोई काम नहीं होने देंगे, क्योंकि देश की जनता ने हमें हराया है और हम उसका बदला लेकर रहेंगे। जो 400 सीट से घटकर 40 सीट पर आ गए, वे बाधाएँ खड़ी कर रहे हैं। इस पर राहुल गांधी ने पलटवार करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री का काम देश चलाना है, बहाने बनाना नहीं है। लेकिन पिछले 18 महीने से प्रधानमंत्री सिर्फ बहाने बना रहे हैं, देश नहीं चला रहे हैं, जिसके कारण किसान दुखी हैं, श्रमिक दुखी हैं। राहुल ने कहा, देश ने नरेंद्र मोदी को बहानेबाजी के लिए नहीं चुना था। देश ने एक ऐसा नेता और नेता को बहाने नहीं बनाना चाहिए, नेता को वो काम करना चाहिए जिसके लिए उसे चुना गया है।